तो फ्रेंड्स, वैसे तो दीपावली के बचे दियों का इस्तेमाल हम मंदिर में दीपक जलाने में करते हैं, पर आज मैं इन बचे दियों का इस्तेमाल करने का ऐसा तरीका बताऊंगी जिनका यूज़ करके आपकी सर्दियों का मज़ा दोगुना हो जाएगा। वीडियो लास्ट तक देखिएगा, यूज़फुल लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो दियों को हम सबसे पहले साफ़ कर लेंगे। तो एक बार पानी से अच्छे से धुल कर इसे धूप दिखा लेंगे। तो देखिए दिए से धूल मिट्टी निकल गई है और दिए अच्छे से साफ़ हो गए हैं। अभी हम इन्हें रखते हैं एक तरफ। और ये हमने कुछ मसाले लिए हैं, आठ से दस काली मिर्च, चार लौंग, दो छोटी इलायची और एक छोटा चम्मच सौंफ, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और थोड़े से जायफल सुपारी के बराबर लिया है। इन मसालों को ज़्यादा मात्रा में भी बनाकर रख सकते हैं जिससे पूरी सर्दी चल जाए। तो इनको हम एक खलबट्टे में डालेंगे और इनको महीन कूट लेंगे। तो देखिए मसालों को इस तरह से एकदम महीन कर लेंगे, इससे मसालों का स्वाद अच्छा आएगा। अब हम एक दिया लेंगे और चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इस दिए को इस तरह से रख देंगे। थोड़ी देर में चाहे तो इस दिए को इस तरह से पलट कर रख सकते हैं जिससे ये अच्छे से हीट हो जाए। दूसरी तरफ मैंने पैन में दो कप दूध के साथ आधा कप पानी डालकर बॉयल कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि दिए का हम क्या करने वाले हैं। कुल्हड़ वाली चाय तो आपने बहुत पी होगी, आज हम बनाएंगे दिए वाली चाय। तो डेढ़ चम्मच चाय पत्ती डाला है और ढाई चम्मच चीनी, थोड़ा सा अदरक। जैसे नॉर्मली हम घर में चाय बनाते हैं उसमें भी हम दिए का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ठिठुरते हुए ठंड में थोड़ा सा मसाला वाला चाय हो जाए तो मज़ा दुगना हो जाता है चाय का। तो बस एक चौथाई चम्मच इसके अंदर ये मसाला डाल देते हैं। तो चाय में अच्छा सा उबाल आ गया है। गैस पे रखे दिए को हम चेक कर लेते हैं, इसका कलर चेंज हो गया है, ये देखिए। तो इसके अंदर हम डालेंगे इस दिए को और बहुत सारे बबल्स आने लगते हैं, बहुत ही सोंधी सी खुशबू आ रही है। अब चाय को ढक देंगे जिससे दिए का जो स्मोकी फ्लेवर है वो चाय में आ जाए। तो पूरी तरह से नहीं ढकेंगे, थोड़ा सा खुला रखेंगे, नहीं तो चाय गिरने लगेगा। दो मिनट ढककर पकाने के बाद ये देखिए दिया वाली चाय तैयार है। तो दोस्तों इस तरीके से दिए का इस्तेमाल करके घर पर मसाला Tandoori chai बना सकते हैं। इस सर्दी दिया वाली चाय ज़रूर बनाएं, बहुत ही स्मोकी फ्लेवर आता है और इनके साथ गर्मा-गर्म पकौड़े हों तो क्या कहने। तो इस तरीके से दियों का इस्तेमाल करके आप सर्दियों का आनंद ले सकते हैं। दियों को इस्तेमाल करने का ये तरीका कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यूज़फुल लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।